अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, आज का टॉपिक है Oligosaccharides. Oligosaccharides होते क्या हैं, इनकी क्लासिफिकेशन के बारे में हम इस टॉपिक में स्टडी करेंगे। अब ओलिगोसैकेराइड carbohydrates की क्लासेस, तीन क्लासेस हैं, उनमें दूसरी जो क्लास है वो है Oligosaccharides. Oligosaccharides ऐसे carbohydrates हैं जिनमें टू से लेकर टेन तक मोनोसैकराइड्स होते हैं। अब टू से लेकर टेन तक मोनोसैकराइड्स जो हैं वो आपस में अलहदा अलहदा नहीं होंगे बल्कि लिंक्ड होंगे। कैसे? ग्लाइकोसिडिक लिंकेज की वजह से। जब हमने इंपॉर्टेंस ऑफ कार्बन पढ़ा था तो उसमें हमने ये स्टडी किया था, जब कार्बन दूसरे यानी ऑक्सीजन के साथ कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा तो उस कोवलेंट बॉन्ड को ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहते हैं। ठीक है, तो इसमें जो टू से लेकर टेन तक मोनोसैकराइड्स होते हैं वो आपस में लिंक होते हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से। अब इनका टेस्ट जो है वो लेस स्वीट होता है देन मोनोसैकराइड, और ये लेस सोल्यूबल होते हैं देन मोनोसैकराइड्स, यानी मीडियम, ना इतने ज़्यादा सोल्यूबल ना इतने ज़्यादा अनसोल्यूबल, यानी दरमियान में होते हैं। ठीक है, अब देखते हैं इनकी क्लासिफिकेशन। जब Oligosaccharides को हाइड्रोलाइज किया जाएगा तो वो टू से लेकर टेन तक मोनोसैकराइड्स प्रोड्यूस करेंगे। अगर एक ओलिगोसैकेराइड हाइड्रोलाइज होने पर टू मोनोसैकराइड प्रोड्यूस करे उनको कहते हैं डाइसैकराइड, और अगर हाइड्रोलाइज होने पर एक ओलिगोसैकेराइड तीन मोनोसैकराइड्स जो खारिज करे या प्रोड्यूस करे उनको कहते हैं ट्राइसैकराइड, एंड सो ऑन, टेन तक ये जाएंगे। ठीक है, अब इनमें सबसे इम्पोर्टेंट है डाइसैकराइड। अब डाइसैकराइड में Maltose, Lactose और Sucrose. Maltose को हम हाइड्रोलाइज करते हैं तो उनमें दो मोनोसैकराइड्स खारिज होंगे, ग्लूकोज, ग्लूकोज। और अगर Lactose को हम हाइड्रोलाइज करते हैं तो इसमें ग्लूकोज और गैलेक्टोज। और जब हम सैक्रोज को हाइड्रोलाइज करेंगे तो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज प्रोड्यूस होंगे। अब ग्लूकोज और फ्रुक्टोज दोनों ही ये रिड्यूसिंग शुगर है। ठीक है, अब देखते हैं जी Sucrose है क्या। Sucrose का फार्मूला है C twelve H twenty two O eleven.
हमने ये भी स्टडी किया था कि जितने भी carbohydrates हैं उनमें जो एच हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की जो रेशो है वो एज सेम ही होगी जैसा कि वाटर में होती है। यानी ऑक्सीजन अगर ज़्यादा है तो उनका हाफ ऑक्सी सॉरी हाइड्रोजन अगर ज़्यादा है उनका हाफ ऑक्सीजन हो गए, ठीक है। जैसे इसमें भी हम देख सकते हैं हाइड्रोजन 22 है और ऑक्सीजन 11 है, यानी इसका हाफ है। अब ये हमारे पास ग्लूकोज, कौन सी? अल्फ़ा ग्लूकोज, ठीक है। अब अल्फ़ा ग्लूकोज ये क्या चीज़ है? बेसिकली ग्लूकोज दो टाइप्स की होती हैं, जिनमें अल्फ़ा ग्लूकोज और बीटा ग्लूकोज। अल्फ़ा ग्लूकोज उसको कहते हैं जिसमें कार्बन नंबर वन पर रिंग फॉर्म में ग्लूकोज अगर रिंग फॉर्म में होगी तो उसका कार्बन नंबर वन, उसमें जो हाइड्रोजन अगर नीचे की तरफ होगा तो उसको कहते हैं अल्फ़ा ग्लूकोज। अगर रिंग फॉर्म में ग्लूकोज कार्बन नंबर वन हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऊपर होगा तो उसको बीटा ग्लूकोज कहेंगे। तो ये हमने ली है अल्फ़ा ग्लूकोज, ठीक है। इसके साथ ये है फ्रक्टोज, ठीक है। इसमें भी ये कार्बन नंबर टू है, ठीक है। तो इसमें जो ये हाइड्रोक्सिल ये भी है हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, ठीक है। इसमें हमने पानी, ये पानी बन जाएगा, ये ऑक्सीजन बच जाएगा। जो पानी होगा पा, पानी के मालिक्यूल वो रिलीज हो गया, ठीक है। अब यहाँ बची ऑक्सीजन, ठीक है। यहाँ पर जब हम दूसरा रिएक्शन करवाएंगे, ठीक है, तो इसके नतीजे में जो प्रोडक्ट हमारे पास बनेगी ये हमने एज it is लिख देना है, ये भी एज it is, और इसके साथ जो ये बॉन्ड बनेगा ऑक्सीजन का, ये बाकी पानी तो रिलीज़ हो गया था, ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बन गया, ठीक है। अब इसको वन टू ग्लाइकोसिडिक लिंकेज भी कह सकते हैं, वन डाइसेक्राइड भी कह सकते हैं और Sucrose भी कह सकते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। इंशाल्लाह आगे पॉलीसेकेराइड इसके फर्दर ऑन लेक्चर अपलोड होते रहेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और सबसे पहले आप फ़ायदा उठा सकें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।